आज हम बनाएंगे बेसन से ऐसी स्वादिष्ट रेसिपी जिसे खाते खाते आपका पेट भरने वाला है, लेकिन मन नहीं भरेगा। इतनी टेस्टी रेसिपी है, बहुत ही मज़ेदार और यूनिक रेसिपी लेकर आई हूँ। आपने इतनी मज़ेदार और अनोखी रेसिपी इस नई ट्रिक से नहीं बनाई होगी।
तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है एक कप के करीब बेसन, और बेसन को हमने यहाँ पर अच्छे से छान लिया था और एक बाउल में हमने ट्रांसफ़र कर लिया है। और इसमें हम डालेंगे हाफ टेबल स्पून के करीब अजवाइन। अजवाइन को यहाँ पर हमने हाथों से क्रश करके इसमें डाला है, इससे इसका जो टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। और इसमें हम डाल देंगे हाफ टेबल स्पून के करीब हल्दी पाउडर, और इसमें अब जाएगा हाफ टेबल स्पून के करीब लाल मिर्च पाउडर, और इसमें हम डाल देंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे वन फोर टी स्पून के करीब गरम मसाला, और इसमें अब जाएगा थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। हरे धनिया को हम इसमें डाल देंगे और इसमें अब हम डालेंगे टू टेबल स्पून के करीब ऑयल। ऑयल को डालने के बाद हम इसको चम्मच की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चम्मच की हेल्प से इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। थोड़ा सा आपको यहाँ पर पानी डालना है और इसको यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक संग आपको ज़्यादा पानी नहीं डालना है, वरना ये इसका बैटर बिल्कुल पतला हो जाएगा। और इसका हमें आटा गूंद कर तैयार कर लेना है। ना ज़्यादा हमें आटा सख्त चाहिए, ना ज़्यादा नरम चाहिए। और इसका बिल्कुल परफेक्ट हमें आटा गूंद कर तैयार करना है। तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, हाथों की हेल्प से इसको मसल मसल कर अच्छे से आटा गूंद कर तैयार कर लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा आटा है वो बिल्कुल परफेक्ट गूंद कर तैयार हो चुका है। तो यहाँ पर जो हमारा आटा है वो बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो चलिए अब हम लगा लेते हैं पटे पर थोड़ा सा ऑयल और इसको अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। और इसमें हमने जो बेसन का डो तैयार किया था ना, वो हम यहाँ पर अच्छे से इसको मसल कर इसकी एक लोई बनाकर तैयार कर लेंगे। और यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम बेलन लेंगे और बेलन में हल्का सा ऑयल जो है वो ग्रीस कर लेंगे। ऑयल लगाने से क्या होगा, जो हमारा बेसन है वो बेलन में चिपकेगा नहीं, वरना जो बेसन है वो बहुत ज़्यादा चिपकता है। और इसको यहाँ पर हम हल्का हल्के हाथों से बिल्कुल बेल लेंगे। इसको आपको हल्के हाथों से बेलना है, बेसन जो है बहुत ज़्यादा नरम होता है। तो यहाँ पर हम इसको हल्के हाथों से बेलते जाएंगे और बिल्कुल इसकी एक जैसी रोटी बनाते हैं ना, उसी तरह से हम इसको बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने इसकी एक रोटी बनाकर तैयार कर ली है। तो यहाँ पर हमने ले लिया है एक चाकू और चाकू की हेल्प से हम इसके दो भाग बनाकर तैयार कर लेंगे और फिर हम इसके चार भाग बनाकर तैयार करेंगे और फिर हम इसी तरह से इसके छह भाग बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हम इसके इसी तरह से आठ भाग बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक बड़ी रोटी के हमने आठ भाग बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो यहाँ पर हम बहुत ही आसानी से यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी डिज़ाइन बनाकर तैयार करेंगे। देखिए बहुत ही आसानी से इसकी जो डिज़ाइन है बनकर तैयार हो जाती है। लग रही है ना बहुत ही ज़्यादा बढ़िया। तो इसी तरीके से और बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और बहुत ही आसान है। और यहाँ पर एक पीस उठाइए और हल्का सा फोल्ड कीजिए तो लीजिए जो डिज़ाइन है वो बनकर तैयार हो चुकी है और बहुत ही ज़्यादा सिंपल ये डिज़ाइन बनकर तैयार होती है।
तो यहाँ पर जो सारी पीसेज हैं उसके इसी तरह से हम सारे डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर जो हमने डिज़ाइन है बनाकर तैयार कर लिया है, लग रही है ना बहुत ही बढ़िया। तो चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर हमने एक स्टेनर ले लिया है और इसके ऊपर भी हम हल्का सा ऑयल ग्रीस कर लेंगे और यहाँ पर हमने जो डिज़ाइन बनाकर तैयार की थी वो हम इसके ऊपर रख देंगे, जिससे जो हमारी डिज़ाइन है वो जो बेसन है वो चिपकेगा नहीं इसमें और ये बहुत ही आसानी से निकल जाएंगी। तो यहाँ पर जो डिज़ाइन है वो हमने इसमें रख दी है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं आगे। तो यहाँ पर हमने गैस पर एक कढ़ाई रख दी है और इसमें हमने थोड़ा सा पानी बाउल होने के लिए रख दिया था। पानी बाउल हो चुका है तो इसके ऊपर हम रख देंगे स्टेनर और इसको हम एक थाली से कवर कर देंगे। तो इसको हम दो मिनट के लिए कवर कर देते हैं। दो मिनट बाद हम इसको खोल कर देखते हैं। तो लीजिए अब हम इसको खोल कर देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छे से स्टीम हो चुकी हैं। तो यहाँ पर हम इसको उठाकर दिखाते हैं। यहाँ पर आप चाहें तो इसको टूथपिक की हेल्प से भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो पानी है इसको हम फेंकेंगे नहीं, इसका भी हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर हमारी जो सारी डिज़ाइंस हैं वो ठंडी हो चुकी हैं। तो यहाँ पर हम एक चाकू लेंगे और चाकू की हेल्प से हम इसको बीच में से कट कर लेंगे। लग रही है ना बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन, वाह कितनी अमेजिंग लग रही है ना। और ये बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर हम इसी तरह से इसकी जो सारी डिज़ाइन है वो बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाती है और आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी और बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर ये बिल्कुल तैयार हो चुकी है कट कर। तो चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेज की तरफ। तो यहाँ पर हमने एक मिक्सी का जार ले लिया है और इसमें हमने तीन हरी मिर्चें डाल दी हैं और यहाँ पर हमने एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसको हमने बीच में से चॉप कर लिया था वो हमने इसमें डाल दिया है। और इसमें अब जाएंगे आठ से दस लहसुन के जवे, वो हम इसमें डाल देंगे। और इसमें अब जाएगी एक प्याज जिसको हमने बीच में से चॉप कर लिया है उसमें हम डाल देंगे और इसको अच्छे से यहाँ पर हम चॉप कर लेंगे। तो यहाँ पर आपको मिक्सी को रुक रुक कर चलाना है, इसका बिल्कुल भी फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। इसको बिना पानी डाले हमने इसको चॉप किया है। तो यहाँ पर हमारा जो दरदरा पेस्ट है बनकर तैयार हो चुका है। तो यहाँ पर हमने गैस पर एक कढ़ाई में टू टेबल स्पून के करीब ऑयल को गर्म कर लिया है और इसमें हमने डाल दिया है वन टेबल स्पून के करीब जीरा और एक तेज़पात का पत्ता और इसमें अब जाएगा आधा दालचीनी का टुकड़ा। इसको यहाँ पर हम अच्छे से क्रेकल होने देंगे और इसमें अब हम यहाँ पर डाल देंगे जो हमने प्याज लहसुन अदरक का जो पेस्ट बनाकर तैयार किया था दरदरा सा, वो हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छा सा हम ब्राउन होने तक भून लेंगे। तो यहाँ पर अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ आप इसको लाइक कर दीजिए और अगर अच्छी नहीं लग रही है तो आप इसको डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम अच्छे से इसको चलाते हुए हल्का सा ब्राउन होने तक भून लेंगे। तो यहाँ पर इसका जो कलर है वो ब्राउन हो चुका है। तो इस, तो इसमें अब हम डाल देंगे पाउडर मसाले। तो इसमें अब जाएगा टू टेबल स्पून के करीब धनिया पाउडर और इसमें अब हम डालेंगे वन टेबल स्पून के करीब लाल मिर्च पाउडर और इसमें अब हम डाल देंगे हाफ टेबल स्पून के करीब नमक। नमक आप अपने Zaika के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें हमने डाला है वन फोर टी स्पून के करीब हल्दी और यहाँ पर हमने इसमें दो चम्मच के करीब पानी डाल दिया है और इसको अच्छे से चलाते हुए हम यहाँ पर मिक्स कर लेंगे।
और इसको हमें मसाले को अच्छे से भूनना है और गैस की फ्लेम को हमें मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पर हम इसको अच्छे से भून लेंगे जब तक कि इसका जो तेल है वो अच्छे से सेपरेट ना हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा मसाला है काफ़ी अच्छे से भुन चुका है और इसका तेल भी सेपरेट हो गया है। और इसमें अब जाएगा हाफ टेबल स्पून के करीब टोमेटो केचप। अगर आपके पास टोमेटो केचप नहीं है तो आप यहाँ पर टोमेटो प्यूरी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर इससे इसका जो टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। तो इसको यहाँ पर मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते हुए हम इसको लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए भून लेंगे ताकि जो हमारा मसाला है वो अच्छे से भुन जाए और तेल भी सेपरेट हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा मसाला है वो काफ़ी अच्छे से भुन चुका है और तेल भी सेपरेट हो गया है। और इस स्टेज पर हम इसमें डाल देंगे पानी। ये वही पानी है जिसमें हमने अपनी रेसिपी को स्टीम किया था। पानी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितनी आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप पानी इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर पानी में अच्छे से बाउल आ गया है। तो यहाँ और इसमें अब हमने जो रोल बनाकर तैयार किए थे वो हम इसमें सब डाल देंगे। यहाँ पर हमने जो सारे रोल हैं वो इसमें डाल देने हैं और गैस की फ्लेम हमें बिल्कुल मीडियम रखनी है। मीडियम फ्लेम पर हम इसको कवर करके दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। इसको अब हम यहाँ पर कवर कर देंगे दो मिनट के लिए। दो मिनट हो चुके हैं तो चलिए अब हम इसको खोल कर देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमारी जो सब्ज़ी है बिल्कुल बनकर तैयार हो चुकी है और ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनकर तैयार होती है। तो यहाँ पर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप चाहें तो ग्रेवी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें हम थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच के करीब गरम मसाला और इसको यहाँ पर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हमारी जो सब्ज़ी है बिल्कुल बनकर तैयार हो चुकी है। तो चलिए अब हम इसको डिश आउट कर लेते हैं। तो ये लीजिए, बिल्कुल तैयार है हमारी यूनिक स्टाइल की बहुत ही शानदार और बहुत ही टेस्टी besan ki sabji, जिसको बनाना बिल्कुल बनता है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर, इसका शेप कितना ज़्यादा अट्रैक्टिव बना है। सभी पीसेस प्रॉपर बने हैं। आप इसे चावल या पराठे के साथ एंजॉय करें। आप इसे रोटी या पूरी के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनकर तैयार होती है। मुंह का स्वाद बदलना हो या आने वाले हो मेहमान, सभी तारीफ करेंगे जब ये आप सब्जी बनाकर खिलाएंगे। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।